Hello guys, welcome to news update. Please channel subscribe कर लेना। गाइस, मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए एक unseen अनदेखा। जो भी unseen को देख रहा है ना, इसको हर कोई यही कह रहा है, है ये हमने अब तक क्यों नहीं देखा, ये किसी ने नोटिस ही नहीं किया। गाइस, मतलब आसिम का सिद्धार्थ को इस तरह से tease करना, शेफाली बग्गा का कुछ बातों को खोलना और सिद्धार्थ का पूरे के पूरे टाइम ब्लश करते रहना। जी बिल्कुल sidnaaz moments हैं ये। पर देखिए, मतलब आश्चर्य की बात यह है कि आज तक ये वीडियो किसी ने क्यों नहीं देखा, जबकि bigg Boss 13 के पूरे सीजन्स को ना फैंस घोट घोट के पी गए, यहाँ तक कि unseen अनदेखा, एक्स्ट्रा तड़का, सारे क्लिप्स देखे हुए हैं। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ये सिद्धार्थ और शहनाज के नाम से unseen नहीं मिला। आपने देखा बहुत बहुत सारे अनसीन्स आते थे, मोस्टली फैंस जो है वो सिद्धार्थ और शहनाज के अनसीन्स को नोटिस करते थे। लेकिन जब ये एक फ़ैन ने देखा तो क्या देखा, मतलब ये इस तरह से वायरल हो रहा है ना अब क्लिप, मैं आपके लिए लेके आई हूँ। प्लीज़ पूरी बात सुनना, ये यहाँ क्या चल रहा है, किस बात के लिए tease कर रहे हैं आसिम, ऐसा क्या हुआ था रात को, हैं? सही बात है। आसिम चाय पी रहे होते हैं, सिद्धार्थ लेटे होते हैं। सुबह का टाइम है, शेफाली बग्गा वहाँ डाइनिंग टेबल पे है। तो फिर क्या करते हैं ये लोग, आसिम कहते हैं टेढ़ा सीज़न है इसलिए कुछ भी हो सकता है इस सीज़न में। सिद्धार्थ लेटे हैं, ब्लश कर रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि आसिम ने उन्हें tease करना शुरू कर दिया है। ठीक है, आसिम कहते हैं मैं समझ सकता हूँ तू चाय क्यों नहीं पी रहा है, है ना, तूने चाय क्यों नहीं पी है, तो भी वो ब्लश कर रहे हैं। हाँ, फिर कह रहे हैं, आसिम कहते हैं मुझे तो ये समझ नहीं आया कि तू रात को सोने के लिए तूने खुद को मनाया कैसे, तू मान कैसे गया कि तुझे सोना है, मतलब इस तरह से मुझे तो लगा आज तू सारी रात बाहर ही रहने वाला है। जी हाँ, ऐसा ही हुआ। इससे पहले वो कहते हैं मैं समझ सकता हूँ कि तूने चाय क्यों नहीं पी, क्यों नहीं पीना चाहता। वो कह रहे हैं कि तूने अपने आप को सोने के लिए मनाया कैसे, तू अंदर कैसे आया, मुझे तो लगा तू सारी रात बाहर ही रहने वाला है। इतने में फिर शेफाली बग्गा की बात शुरू होती है, वो भी बहुत मज़ेदार हैं क्योंकि सिद्धार्थ और आसिम यहाँ कुछ छिपाते हुए नजर आते हैं। हाँ, तो शेफाली बग्गा कहती हैं रात को ना कुछ आवाज़ें आ रही थी ऐसे चीखने चिल्लाने की। तो एकदम से सिद्धार्थ कहते हैं हाँ हाँ नींद में तू चिल्ला रही होगी, तेरी आवाज़ होगी। तो आसिम कवर करते हुए नजर आते हैं। आसिम कहते हैं कि क्या कहते हैं, तू ये चिल्ला रही होगी कि मैं नॉमिनेट नहीं हूँ, मैं नॉमिनेट नहीं हूँ। ऐसा होता है अक्सर नींद में, ऐसा लोग करते हैं तो लगता है कि हम कुछ चिल्ला रहे हैं। तो सिद्धार्थ भी इसी बात को रिपीट करते हैं, मतलब वो भी कवर ही कर रहे होते हैं कि हाँ कोई आवाज़ नहीं आ रही थी।
लेकिन वो एक बात बोल देते हैं कि तेरे पे चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी। तो जैसे ही वो तेरे भी बोलते हैं तो फैंस फिर पकड़ लेते हैं भाई। तो इसका मतलब शेफाली बग्गा सही कह रही थी। वो ऐसा हो सकता है कि वो नींद में होंगे, लेकिन ऐसा होता है ना कि नींद में भी हमें समझ में आ रहा होता है कि हाँ कुछ आवाज़ें आ रही हैं, पर इंसान उठ के देखता नहीं है नींद में, ठीक है, कुछ बात हो रही होगी, कुछ हो रहा होगा बाहर। लेकिन यहाँ सिद्धार्थ और आसिम उस चीज़ को कवर कर रहे होते हैं। जब सिद्धार्थ ये बोल देते हैं ना कि हाँ तेरे चीखने चिल्लाने की भी आवाज़ें आ रही थी, ये कुछ नहीं हुआ मतलब इस तरह से सिद्धार्थ कवर कर रहे होते हैं तो आसिम कहते हैं, मैं सिद्धार्थ की बात को मान सकता हूँ, मैं कंप्लीटली सिद्धार्थ की बात से एग्री करता हूँ, क्योंकि तू सारी रात जगा हुआ था। मतलब सिद्धार्थ जो है वो सारी रात जगा हुआ था, वो सोया नहीं था। यहाँ देखिए, सिड चिल्लाने की भी आई थी। शुक्ला जी से ये पूछते आप कैसे पता, आपको कैसे पता? क्योंकि सिद्धार्थ भी जाग रहा था ना। एक्चुअली जिन्होंने ये वीडियो शेयर किया है ना, उन्होंने सारी कन्वर्सेशन को लिखा है। अब इसके बाद देखते जाना, सिद्धार्थ का सिर्फ़ ब्लश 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 है। क्या हाल है ना शुक्ला जी का? चुपचाप लेटे हैं, ना चाय पी रहे हैं, ना कुछ खा पी रहे हैं। रात को सोए भी नहीं थे। और बाहर गार्डन एरिया में या बाहर कहीं भी क्या हुआ था ऐसा कि आसिम इतना tease कर रहे हैं। अब आप सभी जानते हैं, जब इन सब की दोस्ती थी तो आसिम किस बात को लेकर tease करते थे सिद्धार्थ को? आसिम शहनाज को लेकर tease करते थे सिद्धार्थ। आसिम को पता था इससे पहले भी हम कई unseen अनदेखा को डिकोड कर चुके हैं कि वो ना शहनाज को लेकर सिद्धार्थ को tease करते थे। लेकिन फैंस ना यही कह रहे हैं कि भाई ऐसा क्या हो गया था रात को कि सिद्धार्थ को सोने का मन नहीं किया, वो सोए नहीं और आसिम कह रहे हैं तू सो कैसे पाया, तू चाय नहीं पिएगा। ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे आपको क्लियर समझ में आएगा, सिद्धार्थ वहाँ लेटे हैं सोफे पे, यहाँ शेफाली बग्गा हैं और आसिम उधर की साइड बैठे हैं जिधर की साइड ये दोनों देख रहे हैं। अभी ये क्लियर नहीं हो रहा है कि ये किस दिन का है मतलब जैसे unseen आता है तो डे का नहीं पता चल रहा है जिन्होंने भी डाला है। यहाँ ये पता चल रहा है कि फ़र्स्ट पड़ाव के टाइम का ही है, क्योंकि तब तक इन दोनों, इन सब में दोस्ती थी। तो यहाँ सिर्फ़ दो बातें मेन हुई जो आसिम ने कही कि कुछ भी हो सकता है यहाँ पर, तू रात को सोया नहीं, तुझे नींद कैसे आ सकती है, तू अंदर कैसे आया, मैंने तो सोचा तू सारी रात बाहर ही रहने वाला है। और एक बात और जो वो कहते हैं, तू तो अब कुछ पी, मतलब तू चाय क्यों नहीं पी रहा है, मुझे समझ में आ रहा है। ओके, तो ये है। अभी देखते हैं इसके आसपास का कोई और unseen अनदेखा मिलता है या किस डे का है, तो थोड़ा और समझ में आएगा। वैसे आप सब गैस कीजिए क्या हो सकता है। ओके, कमेंट्स करना और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना, क्योंकि बहुत सारे लोग, मतलब ये किसी ने भी नहीं देखा है, तो मैं चाहती हूँ सब देखें। इतने साल बाद भी sidnaaz का कुछ नया मिल रहा है तो एंजॉय कीजिए। ओके, और कमेंट्स ज़रूर करना, लाइक ज़रूर करना। Thank you guys.